नमस्कार। सो जो भी हमारे क्लाइंट्स होते हैं स्पेशली MBBS India के लिए, और उससे पहले मेरा नाम है Vivek Gupta और हम एक MBBS कंसल्टेंट से ऊपर एक Career Mentor हैं और उसी तरीके से हम आपके लिए सर्विस देते हैं। तो सवाल ये है कि लोग पूछते हैं कि सर एक तो आप बिना Charges के लिए बात भी नहीं करते जो बाकी लोग करते हैं, तो मैं हमेशा ये समझाता हूँ और फिर से समझा रहा हूँ कि देखिए, there is nothing free in the world. जो आपसे फ्री में बात कर रहा है वो किसी और तरीके से आपसे पैसे वसूलेगा और शायद बहुत ज़्यादा वसूलेगा। हम कभी कभार जो मेरी पहली बातचीत होती है, पहली मीटिंग होती है, आप अगर बहुत समझदार, पढ़े लिखे और आपके पास समय है, मैं तो हमेशा कहता हूँ कि ऐसा काउंसलिंग में हम अक्सर कोई काम नहीं कर रहे जो आप खुद नहीं कर सकते, तो फिर आपको हमारी ज़रूरत क्यों है? आपको हमारी ज़रूरत सिर्फ इसलिए है कि आपके पास समय नहीं है। जैसे मेरा ये काम है, मैं 24 घंटे ये काम करता हूँ जब वो 4 महीने का समय चलता है MBBS एडमिशन का खासकर। अगर कोई पेरेंट है, फादर है, मदर है, किसी की जॉब है, किसी का बिजनेस है, वो आपकी स्पेशलिटी है, आप वो काम कर रहे हैं। मैं तो हमेशा मानता हूँ कि शायद दुनिया का हर इंसान हर एक काम कर सकता है, तो फिर आप क्या अपने घर के you know plumber का काम भी करते हैं? नहीं, कार ख़राब होती है तो कार मैकेनिक पे जाते हैं ना। सिमिलरली हम एक एक्सपर्ट हैं जो इंश्योर करते हैं कि आपसे कोई गलती ना हो, राइट। और यही एक बेसिक चीज़ है कि क्यों हमारा सर्विस चार्ज 30,000 से शुरू होकर 1.5 लाख पे जाता है। सो सबसे जो सिंपल केस होते हैं उनमें हमारा सर्विस चार्ज 30,000 रुपये होता है। ये हो गया कि जिस बच्चे के नंबर को देखते हैं ऑल इंडिया रैंक और कैटेगरी रैंक, मैं हमेशा कहता हूँ जब सीज़न आएगा आप नोट करेंगे, मैं हमेशा 3 सवाल पूछता हूँ, डोमिसाइल कौन सा है, कैटेगरी कौन सी है, कैटेगरी रैंक कौन सी है। उससे पता चलता है कि आपको कौन सा कॉलेज मिलने की उम्मीद सबसे ज़्यादा है। Let's say कि I know कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज अश्योर्ड है, बिल्कुल अश्योर्ड 100%, तो the package start from 30,000। Mostly आप लोगों को 2 ही फॉर्म भरने होंगे, एक ऑल इंडिया कोटा का जो एमसीसी वाला है, एक अपने स्टेट का। लोग कहते हैं सर खुद ही कर लेंगे, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप खुद कर सकते हो। तो फिर लोग कहते हैं सर अच्छा आप ही बताओ आपको हम क्यों हायर करें। गुड। सबसे पहले जब एमसीसी का फॉर्म भरते हैं आप तो उसमें 300 से ऊपर सरकारी कॉलेज आते हैं। वो सरकारी कॉलेज में देखिए पहले 20 सबको क्लियर है कौन से होंगे, बट 20 के बाद कौन सा भरना है ताकि आपको गड़बड़ ना हो, आपको अच्छी सीट मिले। पता चल रहा था कि आप नॉर्थ इंडिया के हैं, आपको मध्य प्रदेश का एक कॉलेज मिल सकता था, लेकिन आपने गलती से ऊपर भर दिया तमिलनाडु या केरल का, जहाँ पर आपका मेजर लैंग्वेज इशू होने वाला है। वो हम देखेंगे ना, तो हमारी वो जो लिस्ट है वो भी बदलती है इसके हिसाब से कि आप कहाँ के रहने वाले हैं। दूसरी बात, स्पेशली सरकारी केस में वो जो 300 कॉलेज की चॉइस फिलिंग है वो हम करते हैं। उस चॉइस फिलिंग के दौरान कभी कभार ये भी गलती हो सकती है कि आप MBBS के बदले बीडीएस को ड्रैग कर लो, क्योंकि जब आप एमसीसी का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करते हैं तो MBBS और बीडीएस को हम अलग नहीं कर सकते। यही चीज़ यूपी के फॉर्म में भी हो सकती है, बट फिलहाल MBBS पे स्टिक करते हैं।
एमसीसी के फॉर्म में, तो आपसे वो गलती हो जाती है। वो सब मैंने देखा हुआ लाइफ में कि बच्चा आया और पता चला सर मैंने गलती से ना बीच में बीडीएस घुसा दिया और मेरे को तो बीडीएस तो मिलना ही था। लेट से आपके 630 नंबर थे और आप सेकेंड राउंड में अगर मिल गया तो फिर आप गए, और थर्ड राउंड में मिल गया तो फिर आप वैसे ही गए, जो आजकल का लेटेस्ट रूल है। तो सेकेंड राउंड में जाएगा तो ठीक है, आप छोड़ सकते हो, आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जाएगा जो ज़्यादा नहीं था, तो दस हज़ार तो गया ना, वही हमने तीस मांगे थे। और सबसे बड़ी बात है आपको सीट मिल सकती थी MBBS की जो नहीं मिली, क्योंकि आपने ऊपर बीडीएस भर दिया, आपको बीडीएस मिल गया। ये भी समझना आपके जरूरी नहीं कि आपको सीट कैसे मिलती है, किस तरह से सॉफ्टवेयर काम करता है जो सीट एलोकेट करता है। सिमिलरली आप दो जगह फॉर्म भर रहे हो, ऑल इंडिया और स्टेट, और अब जैसे रूल सख्त होते जा रहे हैं, जैसे आपको एक सीट में आप रिपोर्ट कर दोगे आप काउंसलिंग से बाहर हो जाओगे। तो कब आपको वेट करना है, कितना तक आपको वेट करना है, कब आपको सीट लेके काउंसलिंग के बाहर हो जाना है, क्या आपकी उम्मीद है आपको बेस्ट से बेस्ट सीट मिलने की, ये सब चीज़ें हम ही लगातार बताते हैं। और जैसा मैंने कहा हम बताते नहीं, हम तो एंड टू एंड भी काम करने को तैयार हैं। Of course email ID and mobile number आपका होता है फॉर ओ टी पीस, और ताकि आपके पास कंट्रोल रहे। और मैं फिर से रिपीट करूँगा, सबसे बड़ी बात यही काम हमारा ये सुबह शाम का काम है, हम गलती नहीं करते, हम अटेंटिव रहते हैं। और कभी कभार तो मेरे पास ये भी खबर आती है कि भाई एक you know एक फादर देख रहा था काम को, father is smart intelligent, but अचानक से चार दिन लगे बाहर जाना पड़ गया, बहुत इंपॉर्टेंट बिजनेस वर्क, बहुत इंपॉर्टेंट जॉब, अब पीछे से कौन संभालेगा आपका चलता हुआ आधा काम। तो ये होता है बेसिक मिनिमम पैकेज जिसमें बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना कॉम्प्लिकेशन नहीं है। इसी को मैं हमेशा कहता हूँ, अगर आप ये बोले सर हमको सिर्फ एक ही स्टेट का प्राइवेट भरना है, या मुझे सिर्फ और सिर्फ डीम्ड ही चाहिए जी एमसीसी, कुछ को नहीं कर रहा मैं, आप बस भर दो, जो मिल जाएगा मैं जाके ले लूँगा। Again our charges would only be thirty thousand rupees, जिसमें आपने मुझसे कुछ खास काम नहीं कराया ना। आपके तीन सौ साढ़े तीन सौ नंबर है, आपने डिसाइड कर रखा है कि डी वाई पाटिल या भारतीय विद्यापीठ है, जो भी पहली डीम्ड मिल जाएगी जो एम सी के अंदर डीम्ड आती है मैं वो ले लूँगा, फिर मेरा काम आपने आसान कर दिया। अब इसके ऊपर आता है जो जनरली हमारा चलता है, आप कहते हो सर भाई नंबर सरकारी से ज़रा सी कम है, तो सर हम ऐसा करते हैं कि हमें लास्ट तक सरकारी ट्राई करना है, बट वो ना मिल रहा हो ना तो फिर मैं राउंड तीन में केरल या कर्नाटका ले लूँ, जो कि एक सस्ते प्राइवेट है। अब देखिए बहुत प्लानिंग करनी पड़ती है उसके लिए, ठीक है ना। या उसके उसी में आता है कि सर चार प्राइवेट भरने और ये देखना है कि ऑप्टिमल बेस्ट कौन सा मिले, तो उस समय वो चीज़ बढ़ के आ जाती है हमारा फीस सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये, क्योंकि अब आपको पांच फॉर्म इकट्ठे भरने हैं और पांच सिर्फ फॉर्म भरने की नहीं होती, बात यह है कि आपको कौन सी सीट मिले। जो मैंने को पहले एग्जाम्पल दिया सरकारी प्लस केरल कर्नाटका प्लस छत्तीसगढ़, उसके लिए जो कॉम्प्लिकेशन होगी, उसके लिए जो प्लानिंग होगी, और <clears throat> हम तो कोशिश करते हैं कि आपका कोई भी सिक्योरिटी डिपॉजिट ख़राब ना हो, और हमारे जितने पुराने क्लाइंट्स हैं वो इस बात को शायद गवाही भी देंगे।
बहुत रेयर केस में एक आध का ख़राब होता है, वरना अक्सर सभी के बच जाते हैं। तो हमको पता है कि भाई ये तो आपको पक्का मिल ही जाएगा राउंड तीन में, तो उसको राउंड टू में भर के अपने डिपॉजिट ख़राब ना करो। किस स्टेट में राउंड वन में ही नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट है, किस स्टेट में राउंड टू में है, किस स्टेट में मोटा डिपॉजिट है ही नहीं, वो सब चीज़ें हैं जो हमें पता होती हैं और उसके हिसाब से प्लानिंग की जाती है। तो ये हमारा यूजुअल पैकेज है जो लोग हमको पचहत्तर हज़ार रुपये फ़ीस देते हैं। उसके बाद देखिए, अगर आपके मार्क्स बहुत कम है या आप नेगोशिएशन के लिए जा रहे हैं, हम जानते ही हैं ना कि हर साल कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ स्पेशली साउथ की ही, पौंडीचेरी, तमिलनाडु की, वो अपनी जो एमआरपी की फ़ीस है उससे कम पे देती है आपको। राजस्थान के कुछ कॉलेजेस हैं, अगर आप पहले कमिटमेंट दोगे एडमिशन की तो वो आपको डिस्काउंट भी देते हैं या सीट अश्योर देते हैं। एज ऑफ जो 2023 के रूल में बता रहा हूँ, 24 में क्या हो जाए पता नहीं, और शायद हम वो वीडियो दोबारा ही बनाऊंगा मैं ये वाला, ये आज के लिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी से फ़ोन आने शुरू हो गए हैं 2024 के एडमिशन के लिए। और उसके लिए हमारा फिर पैकेज बढ़ जाएगा और वो समझ लीजिए हमारा एक लाख तक चला जाता है इस केसेस के लिए। और एक लास्ट जो कि सबसे महंगा 1.5 लाख होता है कि जिसमें आपको एनआरआई सीट लेनी होती है, राइट। तो वो एनआरआई की सारी कोऑर्डिनेशन करवाना और एनआरआई की सीट लेना, और आप जेन्युइन एनआरआई स्पॉन्सर आपके खुद के पास है तो फिर तो चार्जेस एक लाख ही रहेंगे। बट कभी कभार आप ये कहते हैं कि एनआरआई स्पॉन्सर आपके पास नहीं है और आपको उसकी भी मदद चाहिए, उसमें हमारा सर्विस चार्ज डेढ़ लाख रुपये हो जाता है और वो जिसको फीस जिसको देना पड़ता है वो अलग से जाता है, जो तीन चार लाख रुपए देने पड़ेंगे उस एनआरआई को जो आपका स्पॉन्सर बन रहा है। आप एक वीडियो देख सकते हैं, इंडिया में अलग अलग जगह रूल है एनआरआई स्पॉन्सर्ड के। कोई कहता है कि आपका एनआरआई फर्स्ट डिग्री रिलेशन होना चाहिए, कोई कहता है कि बच्चा एनआरआई होना चाहिए, लेकिन दो स्टेट है खासकर मैं आपको बता दूं, कर्नाटक और मध्य प्रदेश, जिसमें एक गार्जियन भी आपका एनआरआई हो सकता है, और गार्जियन तो फिर कोई भी हो सकता है ना, पर किसी के पास कोई कनेक्शन होते ही नहीं है एनआरआई के, उसको भी हम हेल्प करते हैं, उसके फिर हमारे Charges और बढ़ जाते हैं, राइट, क्योंकि हम बहुत सारे उसमें काम बढ़ जाता है। तो बस सीधी सी बात है, जैसा हमारा काम वैसा हमारा दाम। अब से लेके नीट का पेपर होने तक I don't think कि कोई भी फॉर्म निकलता है, बट आपको पता होना चाहिए कि केरला स्टेट का सीएमसी वेलूर का खासकर, जो कि एक दुनिया इंडिया का सबसे शानदार प्राइवेट कॉलेज है, तो उसका एडमिशन आपको तमिलनाडु मेडिकल काउंसिल कमेटी से मिलता है। बहुत कम सीटें होती हैं नॉन तमिलनाडु नॉन क्रिश्चियन के लिए, but it's a very good college. तो अगर आपके 620 625 नंबर हैं, it is worth studying there maybe than some some else college. इनके फॉर्म पहले निकलते हैं और उसमें कभी कभार आपको पहले जानकारी चाहिए होती है। इसके अलावा देखिए, मैं हमेशा जो अभी फ़ोन कर रहे हैं, मैं कहता हूँ चाहे आप तीस का लीजिए, आप डेढ़ लाख का लीजिए, राइट नाउ आप सिर्फ पाँच हज़ार रुपये दे सकते हैं, जिसमें हम, हम आपको मोटा मोटी इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। कोई फॉर्म निकलेगा बता देंगे, नीट का फॉर्म भरते समय कोई हेल्प चाहिए बता देंगे। और पाँच हज़ार उसमें भी इंक्लूड होगा। कल को आप तीस वाला लेते हैं, 1.5 लाख वाला लेते हैं, या भगवान ना करे पेपर ही आपका इतना ख़राब हो गया कि आपको लग रहा है कि क्वालिफाई नहीं होगा बच्चा, तो फिर आपको कुछ और पैसे देने की ज़रूरत ही नहीं है। और नीट का पेपर देती है हमको मोटा मोटी तो पता चली जाती है कि हम कहाँ खड़े हैं। सो मोस्टली हम जो फीस लेते हैं या क्लाइंट्स क्लोज करते हैं वो नीट के पेपर के एटलीस्ट बाद ही करते हैं। कोई अभी कहता है, मैं ये कहता हूँ सर अभी आपको पता चला आपने 1.5 लाख का पैकेज भी ले लिया और बच्चा क्वालिफाई नहीं हुआ, तो फिर हमें वापसी करने की और झंझट और अकाउंटिंग मैनेज करो। तो अभी खाली पाँच हज़ार रुपये दीजिए ताकि अब से लेके नीट फॉर्म तक अगर कुछ हमें आपको बताना है तो बता दें, और वो भी तभी दीजिए जब आपको लगता है आपको मुझ पर विश्वास है और आप फ्यूचर में काम हमसे कराना चाहते हैं, वरना पाँच हज़ार भी हमें ही क्यों दें, किसी और को दे दीजिए, शायद खुद कर लीजिए। बट अगर आपको लगता है कि आपको हमसे काम कराना है, मुझसे काम कराना है, और ये एक और डिफरेंस ये है हमसे या मुझसे। देखिए ऐसे हम, मैंने बोला कि हम एक कंपनी चलाता हूँ मैं GKWorks, जिसमें हम दस काम करते हैं। MBBS India का जो काम है ना वो मैं पर्सनली करता हूँ। और नाउ कम बैक, जब आप एक पहले Charges मेरे को भेजते हैं फ़ोन का या मीटिंग का, तो तब आपको मेरा पर्सनल नंबर मिलता है। और फिर अब से लेके केस ख़त्म होने तक, दैट मीन्स एडमिशन होने तक नहीं, सिक्योरिटी डिपॉजिट वापस आने तक भी आप हमेशा मेरे को मेरे पर्सनल नंबर पे कॉल करते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि आप किसी कंपनी को फ़ोन कर रहे हैं या टोल फ्री पे फ़ोन कर रहे हैं और आप बात करने को तरस गए। और देखिए ultimately we are in service business. मेरा जो नॉलेज का लेवल है, मेरा जो सेंसिटिविटी का लेवल है, मैं ये नहीं कहता कि मैं कोई अकेला हूँ। मैं देखो कोई भी शायद कॉम्पिटिटर का नाम तो नहीं लेगा, लेकिन मैं तो कहता हूँ दस नहीं शायद पचास और होंगे लोग जो मेरे जैसा ही अच्छा काम करते हैं पर्सनली। बट क्या वो आपका केस पर्सनली करते हैं या आपसे एक बार फीस लेके आपके पास दे दिया जाती है एक पंद्रह बीस हज़ार का एम्प्लॉई जिसकी कमिटमेंट या सिंसियरिटी या नॉलेज लेवल उतना नहीं है, क्योंकि आपने किसी और को देख के फ़ीस भरी है, बट आपका केस कोई और हैंडल कर रहा है, वो भी नहीं होना चाहिए ना। जब आप एक्चुअली डॉक्टर बन जाते हैं और फिर से वीडियो जो बहुत मोस्टली डॉक्टर देखते हैं, या अगर आप एज ए पेशेंट आप किसी बड़े अस्पताल में जाते हैं तो अक्सर आप कहते हैं कि मैंने फ़लाना डॉक्टर से ऑपरेशन कराना है। अब पता चले नाम तो आपने उसका देख के फ़ीस भरी, और जब आपका ऑपरेशन हो रहा है तो पता चले कि उनका कोई सुपर जूनियर डॉक्टर आके कर रहा है। आप कहेंगे डॉक्टर सारे सेम है, काउंसलर सारे सेम है, ऐसा नहीं होता। और ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए कि हमारे यहाँ पर all the MBBS India work end to end it is done by me personally. पहले काम से लेके आखिरी काम तक आप लोग मुझसे डायरेक्टली टच में रहते हैं, नॉट थ्रू एनी एम्प्लॉय। तो ये सबसे बड़ा फ़र्क है। Okay, have a nice day, bye bye. हमारा नंबर nine six four three three six two three two zero, यही नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। नमस्कार, टेक केयर।